Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको यंग गर्ल के लिए बहुत ही प्यारी सी Frock बनाना सिखाते हैं। ये हमने इसमें मैचिंग के लिए कपड़ा लिया है। हम इसको वी शेप में डबल अम्ब्रेला घेर की Frock बना रहे हैं। ये बनकर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। इसके लिए हमने साढ़े चार मीटर कपड़ा लिया है। इसमें से हम सबसे पहले लेंथ निकाल लेते हैं। पैंतीस इंच की लंबाई में हम इसको निकाल लेते हैं। अलग नहीं करना है, हमें सिर्फ मापनी है। अब हमें इसको इतनी लेंथ को डबल कर देना है इसकी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको डबल कर लिया है। अब हम इसको एक बार और डबल कर लेते हैं पूरे कपड़े को। ये देखिए, हमने यहाँ से खोल दिया है और इतनी ही लेंथ का हमें एक बार और माप लेना है। ये थर्टी फाइव इंच का हमने पैंतीस इंच का लिया है। पैंतीस इंच की दो लंबाई को हमें दोबारा से डबल करके लेना है। पूरी लेंथ इसकी सत्तर इंच बैठ जाती है। सत्तर इंच की लंबाई के हमें दो पीस लेने हैं। ये देखिए, हमने कपड़ा निकाल लिया है इसका इस तरीके से। ये देखिए, ये बचा हुआ कपड़ा है, इसको हम अलग निकाल देते हैं। अब ये हमारा टोटल Frock का कपड़ा बैठ गया है नीचे के घेर का। इसको हमें इस तरीके से डबल कर लेना है पूरे कपड़े को और इसकी चार तह कर लेनी है। देखिए, ये हमने इसकी चार तह कर ली है। इसके चार पीस बैठ गए हैं। इसका खुला हुआ हिस्सा हमें साइड में रखना है, बीच में से हमें बंद हिस्सा रखना है। इसको हमें इस तरीके से मिलाकर रख लेना है रुमाल की तरह से। देखिए, बिल्कुल बराबर इसके पीस कर लेने हैं। ये हमने मिलाकर रख लिया है। फ्रेंड्स, इसका खुला हुआ हिस्सा साइड में रखना है। यहाँ से हम, ये हमारी पैंतीस इंच की है, दूसरी साइड से हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। नीचे की साइड से इस तरीके से हम इसको काट कर पैंतीस इंच की लंबाई का कपड़ा कर लेते हैं चारों तरफ से। हमें इसकी गोलाई बिल्कुल बराबर करनी है, कहीं से भी कमियां ज़्यादा नहीं करनी है नीचे की साइड से। ये देखिए, हमें गोलाई में इस तरीके से शेप दे देनी है पहले पूरी Frock में, पूरे घेर में अपने। अब हम इसको निकाल लेते हैं।
ये अर्ज़ में से हम अपना कपड़ा निकाल रहे हैं। लंबाई हमने पैंतीस इंच की ही ली है। ये देखिए, कटकर इसकी शेप कुछ इस तरीके से बैठ गई है। अब हमें इसको खोल लेना है। यहाँ से देखिए, हमने खोल लिया है। ये इसके घेरे नहीं हैं, इसके घेरे इससे डबल हैं। ये अभी भी हमारी चार तह हुई हुई है। यहाँ से हमने पाँच इंच का निशान लगाया है और यहाँ से भी हमें पाँच इंच पर ही निशान लगाना है। अब इसकी वी शेप कर लेनी है। देखिए, इन दोनों पाँच इंच के निशानों को हमें इस तरीके से मिला देना है इसके। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से इसको मिला दिया है। ये हमने वी शेप में निशान लगाया है। अब हमें इसको काट लेना है। अब हम आपको इसके घेरे दिखाते हैं कितने हो गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कितना घेर हो गया है और इसमें प्लेट्स पड़ जाती हैं। नीचे की साइड ऊपर से ज़्यादा घेरा नहीं होता है इसका और नीचे से बहुत बैठ जाता है। इसकी प्लेट्स पड़ जाती हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती हैं। अब हम अपना ऊपर का योग निकाल लेते हैं। योग हमें 18 इंच की लंबाई का निकाल लेना है। इस तरीके से हम 18 इंच की लंबाई का पूरे अर्ज़ का कपड़ा निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब इसको हमें इस तरीके से डबल कर लेना है। अगर आपका माप ज़्यादा है, ये हम चौंतीस तीस माप का बना रहे हैं। अगर आपका माप ज़्यादा है तो आपको चौड़ाई में कपड़ा ज़्यादा निकालना पड़ेगा। यहाँ से हम इसको मिलाकर बराबर कर लेते हैं। सात इंच का हमने तीरा लिया है और लंबाई में ये हमें आठ इंच का रखना है। यहाँ से इस तरीके से इस पे चकोर निशान लगा देना है। अब हमें यहाँ से इसको इस साइड से फ्रेंड्स बराबर कर लेना है और यहाँ से ऊपर की लंबाई में से इसका चार इंच पर निशान लगा लेते हैं हम और इसको बिल्कुल बीच में कपड़ा हमारा सारा बराबर होना चाहिए। देखिए हमें यहाँ से चार इंच का निशान लगा लेना है और इसको इस तरीके से वी शेप दे देनी है इसकी। अब हमें यहाँ से एक इंच का अंदर की साइड को निशान लगाना है और इसको इस तरीके से तिरछा कर देना है, जिससे ऊपर की इसकी cutting नहीं होगी और नीचे से एक इंच की इसकी गहराई आ जाएगी, इससे फिटिंग अच्छी आएगी। अब हम ये कंधे में गोलाई कर देते हैं।
ये हमने इसके गोलाई कर दी है तीरे में। यहाँ से गले की चौड़ाई हमें तीन इंच रखनी है। आप अगर बड़ा गला पहनते हैं तो गले को और बड़ा भी कर सकते हैं और छोटा भी कर सकते हैं। यहाँ से हमने इसकी लंबाई चार इंच रखी है। चार इंच ही को इस तरीके से हमें चकोर कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें गोलाई कर दी है। यहाँ से भी गोलाई कर दी है। यहाँ से हल्का सा हम इस तरीके से तिरछा ढालदार निशान लगा लेते हैं। अब ये हमारा योग पे पूरा निशान लग गया है। अब हम इसको काट लेते हैं। ये वी शेप कट गई है नीचे की हमारी, इस जगह से घेर में जुड़ती है। ये साइडों की फिटिंग कट गई है और ये कंधा काट रहे हैं हम। यहाँ से हल्की सी शेप दे देते हैं, इससे हमारा तीरा बहुत ज़्यादा अच्छा आता है फिटिंग तीरे की। अब हम इसको गले को काट लेते हैं। हम इसका आगे का गला बड़ा बनाएंगे, पीछे का छोटा बनाएंगे। पीछे का गला हमें इतना ही रखना है और आगे का गला एक पीस अलग निकाल लेते हैं हम इसमें से। आगे का गला हमें बड़ा करना है। ये देखिए इस तरीके से हमारे दो पीस cutting होकर ऊपर के योक के तैयार हो गए हैं। अब हमें इसको अलग कर लेना है। हम आपको दिखाते हैं ये किस तरीके से बैठ गई है। देखिए ये ऊपर का योक बैठ गया है और ये नीचे का बैठ गया है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से इसकी शेप बैठ गई है। हमें बीच में पाइपिंग लगानी है इसके इस जगह से, जिसकी इसकी जिसकी वजह से इसकी वी शेप उभर जाएगी। यहाँ से हमें तीस इंच रखना है कमर पे से इसको और ऊपर चेस्ट पे से इसको चौंतीस इंच रखना है। इस तरीके से हमारी ये frock कट कर तैयार हो गई है। अब हमें आगे का योग डबल करके रख लेना है और इसमें तीन इंच का हमने लंबाई में पहले गला काटा हुआ है, चार इंच का, और इसमें तीन इंच का हम और बढ़ा लेते हैं। आप दो इंच भी रख सकती हैं। टोटल गला हमें ये सिक्स इंच का बनाना है। चार इंच हमने पहले काटा हुआ है और दो इंच इसको और बढ़ा लेते हैं। इस तरीके से हमें इसको गले को काट लेना है। ये देखिए कितनी प्यारी सी इसकी शेप कट कर तैयार हो गई है गले की। अब ये फ्रेंड्स हमारा बराबर में से Frock की कपड़ा बचा हुआ है, इसको हम इस तरीके से डबल कर लेते हैं। इसकी जिस तरीके से हमने वी शेप योग में बनाई है घेरे में, इसी तरीके से हमें स्लीव्स में भी आगे से वी शेप बनानी है। इसको यहाँ से आठ नौ इंच के, नौ इंच के करीब हम रख लेते हैं। यहाँ से तीन इंच पर हम गहराई कर लेते हैं इसकी। ये देखिए इस तरीके से हमने इसकी गहराई कर ली है।
थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं हम इसमें चुन्नटें डालने के लिए और आगे से हमें ये इतना काट लेना है। आप अपनी स्लीव्स की कोहनी से नीचे का माप ले लीजिए, उसकी चौड़ाई के हिसाब से नीचे की काट लीजिए स्लीव्स को। अब इस तरीके से हमें इसमें शेप दे देनी है। देखिए ये हमारी स्लीव्स कट कर तैयार हो गई है। ये नोक वाली ही हमारी वी शेप की ही स्लीव्स बनेंगी, जिससे ये और भी ज़्यादा खूबसूरत Frock लगेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, वी शेप आ गई है हमारी स्लीव्स की। इसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है, उसको हम काट कर बराबर कर लेते हैं। ये हमारी Frock कट गई है पूरी। देखिए इस तरीके से हमारी स्लीव्स की फिटिंग बैठ गई है। ये हमें यहाँ से ऊपर की साइड इसमें चुन्नटें डालनी है थोड़ी सी। ये हमारा पाइपिंग का कपड़ा है, ये रेब का कटा हुआ है। आपके पास अगर रेब का कपड़ा कटा हुआ हो तो ठीक है, नहीं तो उसको रेब का काट लीजिए। और एक इंच की हमें इसमें से पाइपिंग काटनी है। इस तरीके से हमें पहले निशान लगाना है। लंबी लंबी पाइपिंगें काट लेनी है। फ्रेंड्स, हम इसके घेर पे भी पाइपिंग लगाएंगे। अगर आप घेर पर नहीं लगाना चाहते तो दो सिलाई करके ऐसे भी घेरे को मोड़ सकते हैं। ऊपर की पाइपिंग भी इसी तरीके से हमें निशान लगा लेना है। हम इसके गलों पर पाइपिंग लगाएंगे और वी शेप में पाइपिंग लगाएंगे और स्लीव्स में आगे की तरफ भी पाइपिंग लगाएंगे और नीचे के घेरे में भी। लेकिन फ्रेंड्स, वो हम आपको अपनी अगली वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। कोई हैवी सी ड्रेस बनाने के लिए उसमें थोड़ा ज़्यादा दिखाना पड़ता है, cutting stitching उसकी ज़्यादा होती है, इसलिए हम इसमें सिर्फ cutting की वीडियो डाल रहे हैं। stitching की वीडियो हम अपने अगली पार्ट में दिखाएंगे, अगली वीडियो में दिखाएंगे। इस तरीके से हमें काफ़ी पाइपिंग इसकी काट लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी वी शेप कट कर इस तरीके से ये हमारी Frock तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी stitching बताएंगे। फ्रेंड्स, देखना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।